गली बॉयर फैंस के लिए गुड नियूज बनेगा फिल्म का दूसरा पार्ट रनवीर सिंगह और आलिया भट स्टार फिल्म गली बॉयर अगर आपको अच्छी लगी तो आपके लिए एक गुड नियूज है इस फिल्म का सीक्वल पार्ट बनाने को लेकर विचार मन्थन शुरू हो गया है फिल्म की निर्देशक जोया अख्तर ने इस खबर की पुष्टी करते हुए कहा कि फिल्म का सीक्वल बनाया जाएगा फिल्म में रणवीर आलिया के काम की खूब तारीफ हुई थी और फिल्म को क्रिटिक से भी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था फिल्म ने कमपर्टीशन के बाब जूद बॉक्स आफिस पर शानदार कमाई की और देखते ही देखते एक सा करोड का आंकड़ा पार कर गई डेकन क्रॉनिकल से बाचीत में जोया अख्तर ने कहा मेरी सहलेखा करीमा कागती और मुझे लगता है कि हमारे देश में हिपपप के कल्चर पर अभी बहुत कुछ है जिसे बयाक किया जाना बाकी है और अगी फिल्म की थीम की स्क्रिप्टिंग और ट्लानिंग चल रही है पिछले कुछ वक्त से ये भी कयास लगाए जा रहे थे कि यदि फिल्म का अगला पार्ट बनता है तो उसमें फरहान अख्तर को कास्ट किया जाएगा कयासों के इस दोर को विराम देते हुए जोया ने कहा वेह गली बॉय में फिट नहीं होते हैं इसके लिए हम दोनों को बहुत दुख है इसके अलावा रॉक ओन के बाद से उनकी इमेज म्यूजिक को लेकर एक अलग ही थीम बयाक करती है जिससे वेह जुरते हैं जोया ने कहा कि उन्हें अचानक से फिल्म में लाना दशकों को एक कल्चर शौक दे जाएगा बता दें कि गली बॉय में रणवीर और अलिया के आलावा कलकी, सिद्धान्त, चतुर्वेदी और विजह वर्मा अहम किरदार ने भाते नजर आये थे फिल्म की कहानी एक गली के लड़के मुराद के बारे में है जो रेपर बन कर दुनिया में अपना नाम करना चाहता है फिल्म इस लड़के किस्ट गल की दास्ताम बताती है